तो स्री देवी के बाद बॉलिवुड में फिर से सोक की लहर बॉलिवुड एक्टरेस सुनाली बेंदरे जो कि स्री देवी की बहुत ही अच्छी दोस्ती इस वक्त कैंसर से जूज रही है 43 वर्षी या एक्टरेस सोसल मीडिया की जरीए ये जानकारी दी है फिलार इसकी जानकारी नहीं है कि उन्हें कौन सा कैंसर है यानि कि सरीर के किस हिस्से में ट्यूमर बना है लेकिन उन्होंने अपने अधिकारिक वयान में बताया है कि उन्हें High Glade Cancer है और उनका Cancer Meta Stice हो चुका है Hello Friends, मेरा नाम है राजीब और आपको दिखने हैं Bollywood Breakfast Channel आपको बताते चलें कि Meta Stice Cancer का मतलब क्या होता है Meta Stice Cancer का मतलब होता है शरीर के अन्हिस्से में कैंसर का फैल जाना विशे सग्यों की मानी जाए तो शरीर के जिस हिस्से में ट्यूमर बनता है अगर वहां सेल्स तूटकर खून या लिंप्स यानि की लैसिका की जगी है शरीर के दूसरे हिस्से में फैलना सुरू हो जाता है उसे Cancer का Meta Stice होना कहते हैं अब घबरों की मानी जाए तो सुनाली बेंदरे Cancer की आख्री स्टेज में पहुंच चुकी है विशे सग्यों को निसार जब Cancer Meta Stice होकर सरीर के अने हिस्सों में फैलने लगते हैं उसे आख्री स्टेज माना जाता है अलाकि इस पुराव पर भी इसका उप्चार संबब है Cancer के मरीज को कब और कैसा ट्रीटमेंट देना है इसका फैसला करने से पहले डॉक्टर उनके Cancer स्टेज का पता लगाते हैं Cancer स्टेज का मतलब है ट्यूमर का अकार या फैलाव कितने हिस्से तक हो चुका है आपकी जानकारी के लिए बताते हैं कि Cancer में चार स्टेज पाये जाते हैं पहले स्टेज में Cancer छोटा और भीतरी अंग के अंदर होता है तो दूसरी स्टेज में ट्यूमर का अकार धे ज्यूर बढ़ने लगता है यानि कि कुछ मामरू में ट्यूमर के पास Limps में भी फैलना शुरू हो जाता है और तीसरी स्टेज में पहुँचने का मतलब है ट्यूमर के आसपास के टिसूज और लिम्स लोड में भी कैंसर फैलना शुरू हो जाता है और चौथे स्टेज का मतलब है कैंसर अपने मूल अस्थान से शरीर के अनहिंसों में कोई तरह से फैल जाता है तो उसे चौथा और आखरी स्टेज माना जाता है और इसके अलावा आपको ये भी बता दे कि नंबर के अलावा कैंसर का स्टेज मारूम करने के लिए TNM सिस्टम का भी उप्योग किया जाता है तरह सल T का मतलब होता है ट्यूमर कितना बड़ा है N का मतलब होता ये इंप स्लोड यानि कि ट्यूमर में किस हर तक बढ़ चुका है और इसके अलावा M का मतलब होता है कि M में ट्यूमर सेल Self के दूसरी आंग्यों में कितना पर्विस कर चुका है हम आपको बता दें कि high grade cancer क्या होता है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि cancer stage और cancer grade में अंतर होता है cancer stage का मतलब यह होता है कि cancer किस हद तक सरीर में फैल चुका है और cancer grade यह दर साता है कि सरीर में cancer के फैलने की छमता कितनी है microscope से देखने पर cells जितने abnormal होंगे उनके बढ़ने की रफ्तार और संभावना उतनी जादा होती है इसी के साथ आपको यह भी बताते चलें कि cancer में tumor cell और normal cell की तरह ही दिखते हैं उनके सरीर में फैलने की रफ्तार बहुत ही धीमी होती है अब ही हाई-grade cancer की बात करें तो हाई-grade cancer के मामले में microscope से देखने पर tumor cell normal cell से बहुत ज़्यादा और समानी दिखते हैं और वे सरीर में बहुत ही तेजी से फ्यालते हैं तो बॉलिवूर्ड एक्टर सुनाले बिंदरे के लिए दुआ कीजिए अगर आपके पास अपनी कोई राय हो था हमें कमेंट में जरूर बताईए फिलहालिस रिपोर्ट में इतना ही जैसे मेरे पास आगे कोई भी रिपोर्ट आती है तो हम आप लोगों को जरूर बताएंगे अगर आप नए विश्टर है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस चैनल के साथ बने रहे है